आज महिला पर्यवेक्षक जो एग्ज़ाम हुआ है सत्ताईस अगस्त को, उसका हम मॉडल आंसर देखेंगे, संभावित है ना, एनालिसिस करेंगे। अगर आप कितने नंबर बनाए हैं तो आप क्वेश्चन नंबर और आंसर आप यहाँ पर चेक करते चलिएगा, ठीक है। आप जितने भी क्वेश्चन बनाए हैं अपना पीडीएफ या फिर जो भी है आपका क्वेश्चन पेपर है ना, आप सामने रखिएगा और टिक लगाते चलिएगा कि आपका कितना नंबर सही होता है और कितना नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग कितने नंबर तक बनाए हैं, ठीक है। अगर पचास से ऊपर नंबर बनाए हैं तो कमेंट करके बताइए। और यहाँ पर चलिए आंसर मिलाते चलिएगा। सबसे पहले हम देखेंगे टोटल सौ प्रश्न देखेंगे ना, सौ प्रश्नों को सभी का मॉडल आंसर देखेंगे संभावित। तो महिला एवं बाल विकास के विभाग से जितने भी योजना एवं कार्यक्रम बने हैं वो सभी देखेंगे। और हमारे YouTube channel पर जितने भी हम क्लास करवाए हैं उसमें कितना क्वेश्चन आया हुआ है हम सबको आप बताएंगे। देखिएगा यहाँ पर कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत द्वितीय बालिका के जन्म पर माताओं को दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि है आपका एक किस्त में छः हज़ार रुपये, ठीक है, आंसर ए होगा। चलिए जितना भी क्वेश्चन का आंसर करा रहा हूँ ना, सभी लोग अपना आंसर क्वेश्चन मिलाते चलिएगा और कमेंट में बताइएगा, है ना। और वीडियो को एक ही बार लाइक करना है ना, डबल क्लिक नहीं करना है, ठीक है। चलिए दो हज़ार ग्यारह के जनसंख्या के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य में बाल लिंगानुपात कितना है आप लोग बताइए। आंसर ए नौ सौ पचहत्तर, ऑप्शन बी नौ सौ चौंसठ, आंसर सी नौ सौ तिरालीस या ऑप्शन डी नौ सौ छप्पन। तो इसका आंसर दोनों में से एक होगा, लेकिन यहाँ पर व्यापम लेगा नौ सौ चौंसठ, है ना। लेकिन दो हज़ार ग्यारह के जनगणना से लिंगानुपात पूछा जाएगा नौ सौ तिरालीस होता है, लेकिन यह आपका नौ सौ चौंसठ होगा, ठीक है, ऑप्शन बी होगा। इसके बाद देखते हैं कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे फाइव के अनुसार छत्तीसगढ़ में जो कुपोषण दर है वो आपका हो जाएगा इकतीस दशमलव तीन परसेंट, यानी कि thirty one point three percent होगा। टोटल सौ प्रश्नों का मॉडल आंसर हम देखेंगे संभावित, आप लोग सभी का आंसर मिलाते चलिएगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य की मुख्य कन्या विवाह योजना में जो अभी लागू किया गया है, पहले कितना देता था पच्चीस हजार रुपये, अभी कितना दिया जाए पचास हजार रुपये। इसका आंसर होगा बी। तो कितने लोगों का आंसर सही हो रहा है, कितने लोगों का नहीं हो रहा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपको मैं कराया था, ठीक है, जितने भी हमारे YouTube channel पर जो लोग क्लास किए थे, यह क्वेश्चन कम से कम पाँच छः क्वेश्चन यहाँ से आपका मिल रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर मिशन शक्ति के संबंध में आपको क्लास कराया था, वो आपका आएगा ऑप्शन बी, ठीक है। द कंपिनेटर ऑफ संबल, यानी कि वन स्टॉप सेंटर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, नारी अदालत संबल के घटक हैं, इसका आंसर बी होगा। एक मिनट ना, चलिए आपको क्लियर दिखाई दे रहा है ना, हाँ। इनमें से किसी जिले में लड़कियों के लिए संप्रेक्षण गृह नहीं है, तो आपका आ जाएगा आंसर डी रायपुर, ठीक है, ऑप्शन डी होगा। सभी के लोग मिलाते चलिएगा महिला परीक्षक वालों जो आज एग्जाम दिलाकर आए हैं। कितना नंबर आ रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए।
वह एकमात्र वर्ष जिसमें वजन त्योहार के आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष की तुलना में कुपोषण दर कितनी है, तो ये आपका आंसर डी होगा 2016-17, जो कि आपके आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष की तुलना में कुपोषण दर में वृद्धि की गई है। ये भी क्वेश्चन आपको मैं कराया था, ठीक है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल रहा है। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ के कितने जिलों में वन स्टॉप सेंटर संचालित है, तो टोटल आप बताएंगे 27, ठीक है, कितने हैं 27। एक बार मिलाते चलिएगा अपने क्वेश्चन पेपर को, ठीक है। अब देखेंगे छत्तीसगढ़ में टोनही उत्पीड़न निवारण अधिनियम 2005 का, यानी कि टोनही प्रताड़ना निवारण आपको क्लास में करवाया था और ये एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको करवाया था और एग्जाम में देखने को मिल रहा है। ये आपका धारा 13 आएगा, इसको मैं बार बार बताया था, 2 से 3 नंबर में बताया था कि 2 से 3 बार आया हुआ है और ये आपको एग्जाम में देखने को मिल चुका है, ठीक। अब देखते हैं कि निम्नलिखित किस पोषक तत्व कमी से एनीमिया रोग होता है, ये भी क्वेश्चन आपको कराया था और क्वेश्चन आया हुआ है, आंसर बी होगा आयरन, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन करवा रहा था या फिर कराया था ना, आपको ये क्वेश्चन मिल रहा है। केंद्र सरकार द्वारा भवन निर्माण हेतु निर्धारित की गई संशोधित लागत कितनी है, 12 लाख प्रति आंगनबाड़ी भवन, कितना है 12 लाख, इसका आंसर सी होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। और आने वाले एग्जाम जैसे कि व्यापम और पीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। पोषण 2.0 के अंतर्गत गंभीर पोषो गंभीर कुपोषित बच्चों के पूरक पोषण आहार के वित्तीय मापदंड है बारह रुपये प्रति हितग्राही प्रतिदिन, यानी कि एक दिन में कितना रुपया दिया जाता था, बारह रुपये, ठीक है। चलिए, और नोनी सुरक्षा योजना आपको मैं कराया था, ये भी एग्जाम में आया हुआ है। देखिए नोनी सुरक्षा योजना से अभी हाल ही में 2023 का जो भी करंट अफेयर आपको कराया था, जिसमें योजनाओं से संबंधित प्रश्न है ना, महिला बाल विकास से ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, यानी कि 1 अप्रैल 2014, ठीक है, 1/4/2014 से, यानी कि 1 अप्रैल 2014 से नोनी सुरक्षा योजना प्रारंभ की गई है। ये भी क्वेश्चन में आया हुआ है, आपको कराया था जितने भी है ना, यानी कि मैं जितने भी क्वेश्चन कराया था आपको यहाँ से कम से कम 8 से 9 क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसीलिए मैं कहता हूँ डेली क्लास अटेंड कीजिएगा। किशोर न्याय योजना यानी कि बालकों की देखभाल और संरक्षण अधिनियम 2015 में कौन सा प्रावधान पोषण देखने से संबंधित है, धारा 44, ऑप्शन बी। पंद्रहवें का आंसर क्या कहता है कि छत्तीसगढ़ राज्य में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के सेवानिवृत्ति पर देय उपादान की राशि कितनी थी, पचास हजार रुपये। आपको मैं क्वेश्चन कराया था, ये भी आपको एग्जाम में देखने को मिल रहा है। अब देखते हैं यहाँ पर प्रोटीन एनर्जी कुपोषण के कारण कौन सी बीमारी होती है, तो ये आपका मरास्म है ना, ऑप्शन बी। निम्न में से पोषण अभियान का मुख्य घटक नहीं है तो कौन सा होगा, ऑप्शन डी। छत्तीसगढ़ राज्य में मुख्यमंत्री सुपोषण योजना की शुरुआत कब की गई थी, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इसका आंसर मुझे डाउट है, तो इसका आंसर मुझे मालूम नहीं है ना, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्या आप लोग कौन सा ऑप्शन लगाए हैं, ए बी सी या डी, या फिर आप लोग बताइएगा इसका आंसर कौन सा हो सकता है।
चलिए निम्न में से किस जिले में स्वीकृत आंगनबाड़ी केंद्रों की संख्या अधिकतम है? तो आप सभी को मैं क्वेश्चन कराया था महासमुंद, आज ऑप्शन बी दिया गया है महासमुंद, ठीक है। आदिवासी पहाड़ी क्षेत्रों में आंगनबाड़ी केंद्र खोलने की जनसंख्या के मापदंड कितना है? तो 300 से 800 पॉल्यूशन, यानी कि जो जनसंख्या है आपका आंगनबाड़ी, वही आएगा आंसर बी। अब यहाँ पर देखते हैं कि सामान्य मानसिक योग्यता में सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो चलिए यहाँ पर मिलान करते जाइएगा, ठीक है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जूनियर वर्ग में उत्कृष्ट उपलब्धियों के फलस्वरूप दी जाने वाली पुरस्कार कौन सा है? शहीद कौशल यादव पुरस्कार, आंसर ए होगा। कितने नंबर आपका सही होता है लास्ट में नीचे कमेंट करके बताइएगा। सभी क्वेश्चन आप लोग एक बार मिलान कर लीजिएगा, उसके बाद आप लोग पेपर में आप बताइएगा कि आप लोगों को पचास से ऊपर आ रहा है या साठ से ऊपर आ रहा है, ठीक है। कितने आपका सही हो रहा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक। नीचे दिए गए सार्थक क्रम में व्यवस्थित करना है, तो इसका आपको पूरा सॉल्यूशन आपको पीडीएफ में आपको दे दूंगा, है ना। अगर इसका पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में मिल जाएगा, या फिर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में इसको सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है व्हाट्सएप ग्रुप, वहाँ पर जुड़ जाइएगा और इसका पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिलेगा, ठीक है। इसका पूरा सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। अभी आपको आंसर डायरेक्ट बता रहा हूँ, है ना, ऑप्शन बी। इसका पीडीएफ आपको सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा, ठीक है, जुड़ जाइएगा व्हाट्सएप में। इंटरनेट के आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? रॉबर्ट ई काहन और विंट, विंटन से ग्रे सर्फ से। सतत विकास लक्ष्य कितने लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं? तो सत्रह। संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य, ये आपको मैं क्वेश्चन कराया था संविधान से जब आपको कराया था, इसका आंसर भी होगा बत्तीस। और देखते हैं यहाँ पर देखिए लुप्त पदों वाला जो आपका है इसका आंसर डी होगा, इसका आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा। चक्रधर समारोह आप सभी को मालूम है, ये भी एग्जाम में पूछा गया, हरिराम के पटेल के बुक में भी दिया गया था कि चक्रधर समारोह कहाँ आयोजित किया गया है, रायगढ़ होगा। वर्तमान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं आप सभी को मालूम होगा, जनरल नॉलेज है, कॉमन कॉमन सी बात है, तीन राष्ट्रीय उद्यान है, कौन कौन से हैं जल्दी बताइए। कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान है और इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, एक और कौन सा है आप लोग कमेंट करके बताएं। चलिए देखते हैं, नीचे दिए गए सार्थक क्रम में आंसर ए होगा, जितने भी मिलाए हैं देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर तीसरा पहला सदस्य होगा, उसके बाद परिवार, उसके बाद समुदाय, फिर आपका हो जाएगा मोहल्ला, फिर देश। कौन कौन इसका आंसर सही बनाए हैं बताइए। अठारह सौ सत्तावन ये भी क्वेश्चन आपको कराया था बहादुर शाह जफर वाला, ठीक है, इसका आंसर आपका बी होगा।
छत्तीसगढ़ ओलंपिक 2023-24 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो आंसर डी होगा। चलिए गणित का इसका सॉल्यूशन आपको पीडीएफ में मिलेगा, ठीक है। इसका आंसर फोर होगा, ठीक है। इसका भी आंसर आपको मिल जाएगा। ये आपका लेबर इंस्पेक्टर के एग्जाम में भी पूछा गया था, ठीक है। अभी हाल ही में दो हज़ार तेईस में हुआ था लेबर इंस्पेक्टर का, उसका पूछा गया था, ठीक है। दी गई आकृति की त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी? तो त्रिभुजों की संख्या आपको त्रिभुज गिनना सिखाया था ना, आपको एक वीडियो बनाया था जिसमें आकृति गिनना है ना, वो एग्जाम में पूछा गया है। इसीलिए कहता हूँ कि डेली आप क्लास कीजिएगा अच्छे से, है ना। आगे ध्यान रखते हुए व्यापम पीएससी की तैयारी करते हुए आप हमारे क्लास में ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। आने वाले भर्ती व्यापम में तो आप लोग कंटिन्यू कीजिएगा, डेली आपको कराएंगे, कुछ दिन में ऑनलाइन क्लास होगी, ठीक है। इसका आंसर आपका चौदह होगा। कैसे गिनेंगे आपको काउंटिंग आपको सिखा दिया था, ठीक है। अब देखेंगे छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता, आप सभी को मालूम है कि ये अप्रैल से चालू हुआ है बेरोजगारी भत्ता। तो ये योजना 2023 में कौन सा असत्य है आपको बताना है। चलिए यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाता है, बिल्कुल सही है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास होता है और वार्षिक आय आपको दो ढाई लाख है ना, ढाई लाख से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, वार्षिक आय। तो यहाँ पर असत्य पूछा है और एक अप्रैल को रोजगार का तीन वर्ष का पंजीयन पहले का, तो इसका आंसर सी होगा, ठीक है, असत्य है, ठीक है। और उस कथन का चयन की जो इसका आंसर आएगा, इसमें कितना अंतर है, देखिए दस और छब्बीस में कितना अंतर है, सोलह। इसका अंतर आपको सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा ना, मैं पीडीएफ में आपको सेंड कर दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप पर। इसका आंसर बी होगा। तो अशोक के अभिलेख कितने हैं आपको सभी को मालूम है, प्राकृत, इसका आंसर बी होगा। अशोक कौन से भाषा में लिखे गए हैं, प्राकृत में। आ, कौन सी घोषित करेगा कि लोकसभा एक सदस्य है? लोकसभा आप सभी को मालूम है, यानी कि ये कंप्लीट काउंट, कंप्लीट क्या है, कंपेटेंट कोर्ट, यानी कि सक्षम कोर्ट है ना, सक्षम न्यायालय। इसका आंसर डी होगा। वीर नारायण सिंह के जमींदार के थे, ये तो आसानी से इसको छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर और छत्तीसगढ़ के जो क्लास लिए थे उसमें हम आपको बताए थे, है ना, सोना खान। और ये छत्तीसगढ़ के किस मंदिर में कारी डोंगर बनाने का कार्य चल रहा है, इसको मैं क्वेश्चन नहीं करा पाया था, ये एग्जाम में पूछा गया है। दंतेश्वरी मंदिर दंतेवाड़ा, ठीक है, जो कारी डोर है ना, ये इसको क्वेश्चन में कुछ शायद कराया था, मालूम नहीं है। भारत में लौह पुरुष आप सभी को मालूम है सरदार वल्लभ भाई पटेल। और भारत का कौन सा क्षेत्र है जो सबसे अधिक रोजगार प्रदान करता है, आप सभी को मालूम है एग्रीकल्चर यानी कि कृषि। और छत्तीसगढ़ में सतनाम पंथ आप सभी को मालूम होगा, गुरु घासीदास संत है ना।
और वर्तमान में भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है? तो इसमें कोई नहीं, इसमें पंचवर्षीय योजना भी हाल ही में चल ही नहीं रहा है। दो हज़ार सत्रह में आपका, दो हज़ार सत्रह में बारहवीं पंचवर्षीय योजना चली थी, ठीक है। और पूछा गया है कि वर्तमान में, तो वर्तमान में कोई पंचवर्षीय योजना नहीं चल रही है, उसको बंद कर दिया गया है, ठीक है। तो इसमें आंसर डी जितने भी लगा है ना, आंसर डी होगा। जिनको मालूम नहीं होगा एक बार अच्छे से समझ लीजिएगा कि 2017 में आपका बारहवीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी, लेकिन हाल ही में इसको नहीं चला रहा है, ठीक है, आंसर डी। अब देखते हैं क्या है क्वेश्चन इधर। इसका आंसर आपका होगा डी, नहीं बी होगा या डी होगा, देखते हैं, चलिए सॉल्व करके। देखिए इसका जो यहाँ से दिया गया है, एक मिनट ना, ये वाला और ये वाला, इसका आंसर बी होना चाहिए क्योंकि इसका जो भाग है यहाँ पर आना चाहिए, बी होगा केवल दूसरा। आ, देखते हैं कि ओजोन परत में अवशोषित करती क्या करती है। ओजोन परत आप सभी को मालूम होगा, पराबैंगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट है ना। एक कूट भाषा में अनुवांशिक शब्द दिया गया, इसका आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, लेकिन इसको टाइम लगेगा, यहाँ पर आपको बताऊंगा तो, है ना। आ, थोड़ा इसको छोटा कर लेता हूँ। देखिए अब पूछा क्या है कि इसका आपको मैं सॉल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। इसका ये वाला डाल दीजिएगा ऑप्शन डी, है ना। ऊनी कपड़े शरीर में गर्म रखते हैं क्योंकि क्या होता है, Hole in the bad conductor of the heat so it does not allow heat to flow and out keep is absent, यानी कि उन उष्मा का कुचालक है जो इसलिए यह कि उष्मा को बाहर नहीं जाने देता और उसे अवशोषित रखता है, बी होगा। चलिए इसका सॉल्यूशन डायरेक्ट मैथ्स का सॉल्यूशन आपको मैं डायरेक्ट आंसर की बता रहा हूँ, तो आप इसका पीडीएफ आपको बताया था ना व्हाट्सएप ग्रुप में मिले। हाँ, वीडियो को एक ही बार लाइक करना है ना, डबल क्लिक नहीं करना है। चलिए इसका आपको बताते चल रहा हूँ। नाम सही घोषणा का संबंध किन दो राज्यों से है? नाम सही है क्या? आ, नाम सही, ठीक, नाम सही है। इसका आंसर असम, अरुणाचल प्रदेश, ठीक। आ, एक मिनट ना, यहाँ से लेते हैं इसको। चलिए, भारत के महान्यायवादी के विषय में क्या सही है? तो इसका आंसर एक और दो, क्योंकि महान्यायवादी के विषय में क्या सही है, वह लोकसभा और राज्यसभा के कार्यों में भाग ले सकता है, संसद के दोनों सदनों की बैठक भाग ले सकता है, अनुच्छेद 108 में, ठीक है। छत्तीसगढ़ प्रदेश से पहला फीफा, ये जनरल नॉलेज से पूछा गया है, ये आएगा इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम जगदलपुर छत्तीसगढ़, इसका आंसर डी होगा।
त्याग पत्र संबोधित करने के विषय में क्या सही है? तो चलिए देखते हैं। स्पीकर डिप्टी स्पीकर को संबोधित करेगा या डिप्टी स्पीकर स्पीकर को संबोधित करेगा? राज्यसभा का सभापति उपसभापति को संबोधित करेगा, राज्यसभा का उपसभापति संबोधित को सभापति को संबोधित करेगा। तो इसका आंसर डी होगा, ठीक है। अब देखते हैं सूर्य में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? तो न्यूक्लियर फंक्शन यानी कि परमाणु वगैरह है ना, परमाणु संलयन। और इनमें से इसका आंसर होगा, आप लोग कमेंट करके बताइए क्या लगा है, इसका सॉल्यूशन आपको करना पड़ेगा ना, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए क्या लिए हो। महानदी का उद्गम स्थल सिहावा, ठीक है, ये भी क्वेश्चन कराया था महानदी से। जी ट्वेंटी का अठारहवां शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? भारत में। सूडान, सूडान में गृह युद्ध के दौरान भारतीय समुदाय के लोगों को बाहर निकालना है तो कौन सा अभियान चलाया गया था? Option A operation Kaveri. भारतीय अर्थव्यवस्था, ये सब द्वितीय क्षेत्र आपको पढ़ाया था ना, इसको अच्छे से ध्यान में समझिएगा। हौसल वार्डन और महिला परीक्षा दोनों जब मैं क्लास लिया था तब मैं आपको ये जो भारतीय अर्थव्यवस्था क्षेत्र वाला पढ़ाया था ना, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, या क्वेश्चन में पूछा गया है खनन एवं उत्खनन, ठीक है, शामिल नहीं किया गया है क्योंकि जो द्वितीय क्षेत्र में विनिर्माण, विद्युत गैस, जल आपूर्ति और निर्माण तीनों ही आएगा। ठीक है, चलिए बताते चलिएगा। ये तो आपको कराया था ना, ये भी शिखर सम्मेलन वाला भारत। अच्छा ये थोड़ा ऊपर चला गया था ना, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से देखिएगा सामान्य हिंदी से क्वेश्चन भाषा देखिएगा क्या है कैसे है क्वेश्चन, मिलान करते चलिएगा। आंखों के सामने के लिए कुछ शब्द प्रयुक्त कर सकते हैं, परोक्ष। और बात करना के छत्तीसगढ़ी पर्यायवाची हो ही खचित है, ओझियाना। दांत काटी रोटी मोहरा का, मोहरा आपको पढ़ाया था लेकिन क्वेश्चन नहीं आया है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो दांत काटी रोटी मोहरा का अर्थ क्या होता है? गहरी दोस्ती। परिणाम बोधक है द, दस हाथ जगह। यह कोई नया काम नहीं है, वाक्य में सर्वनाम क्या है इसका आप लोग बताइए क्या है, कौन सा ऑप्शन लिए हो, ऑप्शन ए बी सी या डी, कौन सा ऑप्शन लिए हो बताएं। समूहवाचक संज्ञा होता है गिरोह, इसका आंसर कौन से लिए हो आप लोग कमेंट करके बताएं, ठीक है। अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग कीजिए, अनुनासिक का आपको मैं आपको वर्णमाला कराया था, वहां से क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए इसका हंस आएगा, अनुनासिक यानी कि चंद्र बिंदु रहता है ना वो अनुनासिक होगा। और मैं अपन काम ल आप ही करूँ यानी कि निश्चय, मतलब आपको बताया था कि निजवाचक कैसे होता है, इसका आंसर बी होगा। देखिए अपना काम यानी कि तुम आप या स्वयं का जो रहता है ना वो आपका निजवाचक होगा। चलिए योग रूढ़ वाला देखते हैं। जिन शब्दों के सार्थक खंड नहीं होते इसको रूढ़ वाला कहते हैं, और वह शब्दांश जो किसी शब्द के पहले आता है उसको उपसर्ग कहते हैं, बाद में आता है उसको क्या कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। तद्भाव स्त्रीलिंग क्या है, रोटी। और प्रत्यक्ष विलोमार्थी का परोक्ष।
अशुद्ध वाक्य क्या है? मैं आप पर श्रद्धा रखता हूँ। छत्तीसगढ़ी में ओंगना का है, गाड़ी में तेल डालने के लिए होता है ओंगना शब्द का प्रयोग, ठीक है। आ, वह आए तो मैं जाऊं, कौन सा काल है? हेतु हेतु मत भविष्य काल। ये आपका ये पीएससी एग्जाम 2023 में पूछा गया था, फरवरी में जब एग्जाम हुआ था ना, उसी में क्वेश्चन पेपर है, उसी का क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर समान अंग्रेजी का, what is the antonyms of course, इसका आंसर फाइन डी होगा। आ, सभी का आंसर आपको बताता चल रहा हूँ, इसका आंसर डी होगा। चलिए मिलाते चलिएगा ना। My have a come up home of Teja, supply the correct explanation, इसका आंसर होगा सिस्टर इन लॉ। अब this book of airy very air very ना, this book of air very interesting, supply the correct form of the peon, इसका आंसर है दियर्स। नेक्स्ट है the possible passive voice of the given statement is या are who what's of pump, तो इसका आंसर ए होगा। अब देखते हैं कि सामान्य गणित से है ना, तो सभी लोग आंसर मिलाते चलिएगा ना, इसका सॉल्यूशन आपको पीडीएफ में मिलेगा व्हाट्सएप ग्रुप में, तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका पीडीएफ आपको सॉल्यूशन मिलेगा, या फिर इसका सॉल्यूशन कुछ देर बाद आपको मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप पर, ठीक है। तो इसका आंसर आपका बी होगा 2.1, यानी कि टू वन पाँच वन। बारह संख्याओं का औसत पंद्रह है, मान लीजिएगा बारह संख्या का औसत पंद्रह है तो बारह पंद्रह का औसत गुणा करोगे, यदि एक संख्या इकचालीस को शामिल कर लिया जाए तो इनमें तेरह संख्याओं का औसत कितना होगा, ठीक है। मान लीजिएगा अगर यहाँ पर देखिए इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, लेकिन अभी आपको बता देता हूँ, बारह संख्याओं का औसत पंद्रह है, मान लीजिएगा बारह संख्याओं का औसत कितना है, पंद्रह है, यदि एक संख्या को इकचालीस शामिल कर लेते हैं तो इसके तेरह संख्याओं का औसत कितना होगा, तो इसको आंसर डी होगा। आ, इसका आपको मध्य बताया था मध्यानुपातित वाला, तृतीयानुपातित, इसका B, B cross C by A करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा। जैसे देखिए बी क्रॉस सी करेंगे, एक मिनट ना, समानुपातिक पूछा गया है तो इसका ये वाला आ जाएगा, इसको तो सॉल्यूशन में तोड़ सकते हैं, इसका आंसर बी होगा पाँच। ये वाला देखिए इसका भी सॉल्यूशन आपको बताया हूँ, इसका आंसर सी होगा। यदि ये इसका देखिए मध्य, इसका आंसर आएगा B cross C by A, ये मध्यानुपाती पूछा गया है तो बारह नौ गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह गुणा नौ करेंगे तो बी क्रॉस सी का अगर फार्मूला बुलाया था B cross C by A करेंगे तो हम इसका गुणा करते हैं बारह गुणा नौ बटा का B cross C by A आपका हो जाएगा चार, तो चार तिया बारह और नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो इसका आंसर होगा सत्ताईस, ठीक है। जब कपड़ों की कीमत 25% की कमी की जाए, आप मान लीजिएगा 100% आपके पास है तो 25% कमी करेंगे तो कितना आ जाएगा 75, तो कपड़े की खपत 20% बढ़ जाती है, अगर 100 है तो 20% बढ़ेगा तो कितना आ जाएगा 120, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पर पचहत्तर गुणा एक सौ बीस गुणा सौ कर देंगे, तो पच्चीस तिया, ए, पच, पच्चीस तिया पचहत्तर, और ये आपको कैंसिल करेंगे, देख एक मिनट ना, ये आपको 25% कमी करें तो कितना आ जाएगा ये आपका पच्चीस बटा एक सौ बीस गुणा सौ करते हैं तो कितना आएगा, पच्चीस से कम पच्चीस, और इसको काट देते हैं, एक सौ बीस है ना, एक सौ बीस, तो एक जीरो कट गया यहाँ से, ये कट गया, तो आपका दस परसेंट घटेगा, ठीक है, नब्बे आएगा तो दस परसेंट घटेगा, इसका आंसर आएगा डी। चलिए देखते हैं, आ, एक मिनट ना, एक समबाहु त्रिभुज वाला, इसका आंसर होगा सी। कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज से चार वर्षों में दोगुनी हो जाती है, देखिए चार वर्षों में, चार वर्षों में दो गुनी हो जाती है, तो वह राशि अपने आठ गुनी कितनी हो जाएगी, आठ गुनी कितनी हो जाएगी बोला गया, आठ गुनी उसी ब्याज पर। एक मिनट, इसको सॉल्यूशन अभी कर देते हैं। आ देखिए कोई धन ब्याज से चार वर्षों में दोगुनी हो जाती है, मान लीजिएगा चार वर्षों में दो गुनी हो जाती है, तो वह पूछा गया है कि वह कितने वर्षों में आठ गुनी हो जाएगी, तो दो का स्क्वायर करेंगे, तो दो का स्क्वायर करेंगे कितना है, दो दूनी चार, दो का क्यूब कर देंगे, एक हाँ दो का क्यूब करेंगे और इसका गुणा कर देंगे, ये वाला टॉपिक और ये वाला टॉपिक गुणा करेंगे, चार गुणा, एक मिनट ना, ये देखिए ये आपका चार हो गया, चार गुना मतलब कोई धन चार वर्षों में दो गुनी हो जाती है, चार वर्षों में दो गुनी हो जाती है, तो वह कितनी गुनी आठ वर्षों में होगी पूछा गया, आठ गुनी हो जाएगी बोला है, तो ये किसने कितना क्यूब हो रहा है, दो का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा आपका आठ, तो ये जो घात वाला है इसको चार से गुना कर देंगे, चार तीन बारह, इसका आंसर बी होगा। चलिए देखिए यदि तेल का मूल्य नब्बे परसेंट बढ़ गया है, मान लीजिए नब्बे परसेंट बढ़ गया है, तो तेल में कितने प्रतिशत कम किया जाएगा, खर्चे में वृद्धि होगा, तो नब्बे परसेंट बढ़ गया है मतलब कितना हो जाएगा एक सौ नब्बे। इसका सॉल्यूशन आपको मैं बताऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। चलिए देखते हैं, एक वस्तु को खरीदता है बी बीस परसेंट, इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ। और किस मूल्य का साधारण छः बटा एक बटे चार प्रतिशत, इसका आंसर होगा डी। सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, अभी डायरेक्ट आंसर मिलाते चलिएगा। पाँच प्राकृतिक संख्याओं के साथ एम है, इसका आंसर एक दशमलव पाँच आएगा, डी होगा। चलिए ए की आय पाँच परसेंट, बी की आय पंद्रह परसेंट बराबर है, ए की आय कितना है पाँच परसेंट, बी की आय पंद्रह परसेंट, तो बी की आय दस परसेंट, सी का आय बीस परसेंट है, यदि सी की आय दो हज़ार रुपये हो तो कुल आय कितनी होगी, तो इसका सभी का सॉल्यूशन आपका आ जाएगा आंसर सी। देखते हैं साधारण ब्याज की दर से कोई धन सोलह वर्ष में दो गुनी हो जाती है, जब सोलह वर्ष में दो गुनी हो जाती है पूछा गया तो इसका आंसर आपका डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक से बनाओगे तो ये फार्मूला लगेगा, आ, ये वाला आपका जैसे x by one by two one by three वाला, तो इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। ये आपका मैं लेबर इंस्पेक्टर एग्जाम में पूछा गया था, है ना, मैं यानी कि श्रम निरीक्षक वाला में एक सप्ताह में, यानी कि एक सप्ताह, एक सप्ताह में आपको एक सप्ताह में एक घंटे का दशमलव मान निकालना है, एक घंटे में दशमलव मान, ठीक है। इसका आंसर ए होगा, इसको रट लीजिएगा, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसको बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये कई बार पूछता है एग्जाम में, लेबर इंस्पेक्टर एग्जाम में पूछा गया था। तो टोटल हमने, एक मिनट, टोटल हमने सौ प्रश्नों का आंसर की मिला चुके हैं। आप लोग कमेंट करके बताएं कि कितना आंसर आपका सही हुआ है और कितना आप लोग को गलत हुआ है। और एक बटे चार अंक दिया था क्या इसका का, वो वाला आपका कट ऑफ कि एक बटा दो, एक बटा, अच्छा व्यापम लिया है क्या, तो एक बटा चार आएगा ना, एक बटा चार आएगा। तो आप लोग मिलाइएगा कितना नंबर आपका सही हुआ है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इसका आंसर आप लोग बताइए और कितने लोग महिला परीक्षा एग्जाम दिलाए हैं और यहाँ पर अपना नंबर बताइएगा कितना आ रहा है आपका, पचास से ऊपर आ रहा है, साठ से ऊपर आ रहा है, कितना नंबर आपका बन रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए फिर आज के लिए इतना ही।